सो, जैसे कि अभी आप देख पा रहे होंगे तो ये है हमारा T one based colour raw agarbatti की सीरीज़, जिसमें कुछ कलर की अगरबत्तियां आपको दिखाई दे रहे होंगे। और इस कलर अगरबत्ती में जो है हम एक छोटा सा एक्सपेरिमेंट करेंगे। काफ़ी सारे लोगों का एक क्वेश्चन होता है कि जो हमारी कलर अगरबत्ती होती है, बाई the way वो किसी भी कलर से हो, सो इसमें क्या होता है ना, जब हम डिपिंग प्रोसेस करते हैं तो कलर चेंज होने का काफ़ी सारे जो है प्रॉब्लम्स होने लगती हैं। सो इसी का जो है आज हम एक्सपेरिमेंट करेंगे और जो हमारी मैन्युफैक्चरिंग की हुई कलर अगरबत्ती है इसमें क्या रिजल्ट जो है डिपिंग करने के बाद देखने को मिलेगा, उस चीज़ों को जो है हम देखने की कोशिश करेंगे। तो कुछ चीज़ें अभी रखी हुई हैं, जैसे कि ये कलर अगरबत्ती की कुछ रेंज है, उसके बाद ये हमने एक ट्रे रखी हुई है और उसके बाद ये जो है हमारा परफ्यूम। सो डिपिंग प्रोसेस करने के लिए तीन चार चीज़ों की ज़रूरत होती है। बाय the way अभी हमने परफ्यूम ही रखा है, इसमें जो है डीपी मिक्स अभी one is to three ratio में करके रखी हुई है पहले से, ताकि समय की कुछ बचत हो जाए। तो सबसे पहले हम ले लेते हैं परफ्यूम और डीपी मिक्स। तो ये हम अभी कुछ डाल देते हैं इसमें, डिपिंग हो जाए और हमको जो है इसका रिजल्ट देखने को मिल जाए। तो यहीं से मैं कुछ स्टिक्स जो है अभी निकालने की कोशिश करता हूँ। तो इसी में से कुछ स्टिक्स हम ट्राई कर लेते हैं। सबसे पहले मैं अभी पिंक लेता हूँ, आप देखते जाना कि कलर में कौन सा जो है डिफरेंस और कितना डिफरेंस देखने को मिलेगा। आप देखो तो मैंने पूरी तरीके से अभी इसको डिप करने का प्रोसेस चालू कर दिया है और ये फुल डिप जो है लगभग हो चुका है। सो, कुछ इस तरीके से जो है हमारा जो है डिपिंग का प्रोसेस कंप्लीट हो गया। उसके बाद आप देख सकते हो कि कलर में कितने जो है चेंजेस आए हुए हैं। सबसे पहले मैं स्टार्ट करूँ तो पिंक से, तो पिंक जैसे कि आप देख रहे होंगे इधर राइट साइड में जो है रॉ स्टिक्स हैं और जस्ट उसके नीचे पे जो है हमने डिपिंग की हुई है जस्ट अभी। सो कलर में क्या है वो थोड़ी सी ब्राइटनेस उसकी ज़्यादा है और डिपिंग होने के बाद ये जो है डार्कनेस हो गई है, मतलब और गाढ़ा जो है कलर हो चुका है। उसी तरीके से बैगनी भी आपको देखने को मिलेंगी। गाजरी कलर जो है आपको रॉ में थोड़ी सी फीकी नज़र आएंगी। जब इसे डिपिंग का प्रोसेस करते हैं हम तो देखो पूरी रेडनेस आपको ये देखने को मिलेंगी। उसी तरीके से तरीके से हमारा ग्रीन है, ग्रीन आपको लाइट दिखेगा और जैसे ही हम डिपिंग प्रोसेस में लेके आते हैं, जो पौधे होते हैं ना, पौधे की जो पत्तियां होती हैं, उसी तरीके से ये जो है कलर आ चुका है। वाइट में क्या हुआ, वाइट में जस्ट अपोजिट थोड़ा डार्कनेस और ग्लो वाइट जिसको हम बोलते हैं उस कलर में ही आ चुकी है।
सो फिर इसका आपको पूरी तरीके से डाउट क्लियर हो चुका होगा कि किस तरीके से कलर में चेंजेस जो है आपको देखने को मिलेंगी। डिपिंग रेशियो की बात करूं मैं तो एक्यूरेट इसमें डिपिंग रेशियो नहीं आता, 35 से लेकर 40% तक डिपिंग रेशियो आता है और कुछ कंडीशन की वजह से हम लोग 35 से 40% तक डिपिंग रेशियो ही रखते हैं, उससे कम नहीं करते हैं क्योंकि बर्निंग की काफ़ी सारी इशू होती है। जिस तरीके से काफ़ी सारी वीडियोस आपने देखे होंगे कलर अगरबत्ती से रिलेटेड, तो काफ़ी फार्मूलेशन अलग अलग मैंने बताए हुए हैं। ये हमारी बेस्ट मैन्युफैक्चरिंग कलर अगरबत्ती की सीरीज़ है, बिल्कुल आप ट्राई कर सकते हो, एक्सपेरिमेंट आपने सारी चीज़ें देख चुके हैं। सो Hello friends, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं कि आप सब अच्छे से होंगे। और टॉपिक में बात करने से पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट, अगर आप हमारे channel को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, क्योंकि Agarbatti business से रिलेटेड ऐसी कुछ इन्फॉर्मेशन आपको हमारे channel के थ्रू मिलती रहेंगी। तो channel आप Please सब्सक्राइब करके ज़रूर रख लें। सो, आगे बात करते हैं अपने टॉपिक्स के ऊपर। सो, भाई आज जो है हमारा प्रोडक्ट होने वाला है कलर अगरबत्ती के अकॉर्डिंग। जैसे कि अभी सामने आप देख रहे होंगे, तो ये सिक्स टाइप्स के कलर अभी हमने रखी हुई है और इसके बारे में कम्प्लीटली डिटेल मैं आपको बताने वाला हूं कि ये प्रोडक्ट जो है आपके लिए किस तरीके से काम करेंगी। तो सबसे पहले आप देखोगे तो ये हमारा जो है पिंक हो जाता है, उसके बाद ये हमारा बैगनी हो जाता है, ये है हमारा वाइट स्टिक्स जो कि कंपलसरी है, और उसके बाद हो जाता है हमारा ग्रीन, लाइट ग्रीन जिसको हम बोलते हैं, और ऑरेंज, और उसके बाद गाजरी जिसको रेडनेस कलर ये डिपिंग होने के बाद आ जाती हैं। इसके वजह से आपको रेड हालांकि नहीं दिख रही होंगी, लेकिन जब ये डिपिंग होती है तो पूरी तरीके से रेडनेस हो जाती है। तो ये छः कैटेगरी में हमारे पास अभी प्रोडक्ट्स हैं और जनरली जो कुछ इन्फॉर्मेशन होगी वो मैं बताने की कोशिश करता हूँ। तो शुरुआत मैं इसी से कर लेता हूँ। बेसिकली जो कलर अगरबत्ती होती है वो जैसा कि आप जानते होंगे तो टी वन से ही ज़्यादातर हम लोग बनाते हैं। और टी वन में जो क्वालिटीज़ होती हैं, मतलब बेसिकली क्या है, इसमें कलर चेंजेस का इशू बहुत कम होता है। दूसरी चीज़, जो भी परफ्यूम आपका इसमें यूज़ होगा, डीपी ऑयल एंड परफ्यूम, उसकी लास्टिंग काफ़ी अच्छी होती है, मतलब फ्रेगनेंस की जो खुशबू होती है वो लॉन्ग लास्टिंग होती है। ये पूरी की पूरी आपको नाइन इंचेस में देखने को मिलेंगी। स्टिक्स की जो चीज़ें हैं मतलब वो प्लेन में होती हैं, जैसा कि सामने आप दो ढाई दो इंच के आसपास आपको देखने को मिलेंगी। तो ये प्लेन्स आपको देखने को मिलेंगी। बाकी एवरेज जो काउंटिंग है वो 900 प्लस में होती है काउंटिंग। और उसके बाद परफेक्ट एक डिपिंग रेशियो की मैं बात करूं तो डिपिंग रेशियो होता है ये लगभग 35 से लेकर 40 परसेंट के अकॉर्डिंग। कई लोगों की ये समस्याएं होती हैं कि भाई ये डिपिंग रेशियो काफ़ी ज़्यादा हो रही है। इसके पीछे का रीज़न मैं आपको बताता हूँ। बाय the way, इसमें जो है डिपिंग रेशियो कंट्रोल करने के लिए हमने जो चीज़ें हैं, या फिर गमिंग कैपेसिटी है या फिर जो है स्टोन पाउडर है, उसकी कैपेसिटी अगर हम बढ़ाते हैं तो डिपिंग रेशियो जो है कम हो जाएंगी डेफिनेटली, लेकिन उससे जो है बहुत बड़ी समस्या उत्पन्न हो जाती है, वो है बर्निंग की।
बर्निंग का सबसे बड़ा इशू होता है Colour Agarbatti, White अगरबत्ती में, जैसा कि आप देखे होंगे या फिर आपने कभी यूज़ किया होगा तो आपको ये चीज़ें जो है मालूम होंगी। इसीलिए जो है एक्यूरेट जो डिपिंग रेशियो जो है कम से कम हम लोग नहीं देते, क्योंकि रीज़न वही होता है क्योंकि इसमें आप परफ्यूम डालोगे, डीपी करोगे इसको, और अभी के टाइम पे डीपी ऑयल एंड परफ्यूम काफ़ी कॉस्टली है। अगर बाय the way आपने मटेरियल तैयार किया, पूरी तरीके से डीपिंग की, पैकिंग पैकेजिंग कर दी और हो गया बर्निंग का इशू, तो फिर वो प्रोडक्ट पूरी तरीके से फ्लॉप हो जाता है और काफ़ी सारा पैसा उसमें लग जाता है। तो इसके अकॉर्डिंग जो है 35 से लेकर 40 परसेंट एवरेज डिपिंग रेशियो काफ़ी अच्छा है, इसमें कोई इशू नहीं होगा, एक्यूरेट रिजल्ट ये निकल के इसमें से आएगा। बाकी जो मटेरियल्स है टी वन बेस्ड है, टी वन से रिलेटेड पाउडर से ही इसे बनाई गई है। और कलर के कुछ रेंज मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। तो ये हमारे पास हो गया लाइट गाजरी कलर, जिसमें से आपको थोड़ी सी रेडनेस कलर ये डिपिंग होने के बाद आ जाती है। सेकंड है हमारा ऑरेंज, जैसा कि आप देख रहे होंगे। सो ऑरेंज भी काफ़ी अच्छा कलर होता है और ये भी काफ़ी ज़्यादा परफ्यूमिंग करने के बाद अट्रैक्ट इसका जो कलर जो चीज़ें हैं वो काफ़ी अच्छी ये दिखती हैं। उसके बाद ये हमारी हो जाती है लाइट ग्रीन, तो ग्रीन कलर भी काफ़ी अच्छा माना जाता है और कलर काफ़ी ये बेहतरीन जो है दिखने को मिलेगा आपको। उसके बाद जो है ये हमारा हो जाता है वाइट स्टिक्स, जैसा कि अभी आप देख रहे हो। वाइट स्टिक में बेसिकली देखा जाता है तो ये ग्लो वाइट परफ्यूमिंग करने के बाद आ जाती हैं और ये कंटिन्यू डिमांड में होती हैं, क्योंकि जर्नल प्रोडक्ट इसे कहा जाता है वाइट अगरबत्ती को। हर एक टाइप के चीज़ों पे ये ज़्यादातर यूज़ की जाती हैं। उसके बाद हो जाता है हमारा ये बैगनी कलर। सो बैगनी भी काफ़ी अच्छा है और दिखने में भी काफ़ी अच्छा लगता है। उसके बाद जो हमारा आ जाता है ये है हमारा पिंक। बेसिकली पिंक भी काफ़ी ज़्यादा जो है डिमांड में बनी होती है, क्योंकि ये जो कलर है ये काफ़ी दिखने में अच्छा लगता है और परफ्यूमिंग करने के बाद भी इसका जो है कलर चेंजेस होने की प्रॉब्लम नहीं होती। तो इस तरीके से जो है हमारे कलर अगरबत्ती के सारे रेंज जैसा कि आपको सामने डिस्प्ले में दिख रहा होगा। अब इसमें से जो दो जो कलर है येलो और जो है पॉन्ड्स कलर, जो कि आपको देखने को नहीं मिलेगा फिलहाल, किसी कारण से वो स्टॉक्स में नहीं है, तो जैसे आपको रिक्वायरमेंट होंगी तो स्टॉक्स वो आपको अवेलेबल हो जाएगा। बाकी ये जो कंप्लीट प्रोडक्ट है कलर स्टिक से रिलेटेड, ये सारी चीज़ें जो है अवेलेबल हैं। सो कुछ इस तरीके से ये है हमारे कलर अगरबत्ती के ये सारे रेंज। और बिल्कुल आप अगर किसी भी तरीके से आपकी इंक्वायरीज़ हैं तो बिल्कुल आप हमें कॉल या व्हाट्सअप कर सकते हैं। और उम्मीद करता हूं कि ये वीडियोस भी आपको अच्छा ज़रूर लगा होगा। और इसी तरीके से आप अपने ब्रांड्स के लिए नए नए प्रोडक्ट ढूंढने की कोशिश करें तो बिल्कुल आप इसको सेलेक्ट कर सकते हैं। और मिलते हैं आने वाले किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।